हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं technology island और आज हम बात करने वाले हैं xbox game pass की। ये जो ये जो xbox game pass है वो क्या है, क्योंकि कई बार मुझे कमेंट्स में पूछा गया है कि भाई xbox game pass के बारे में बताइए कि ये कैसे काम करता है, क्या क्या चीज़ें हैं, तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसके प्राइसिंग और कैसे ये आपको सस्ता पड़ सकता है, हर एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा और कैसे आप सिर्फ महीने का नहीं पूरे साल का भी ले सकते हैं, हर चीज़ मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको ऐसी वीडियोज़ पसंद है तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जल्दी से इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब भी आप gamepass खरीदने जाते हैं तो आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक console का, एक PC का और एक Ultimate का। ये तीन आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। और जो console है वो अराउंड साढ़े तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी, PC वाला भी साढ़े तीन सौ है प्लस जीएसटी, और जो Ultimate है वो है पाँच सौ रुपये का। और अगर आप पहली बार कोई भी gamepass इसमें से तीनों में से कोई भी खरीद रहे हैं तो वो आपको पचास रुपये महीने का पड़ेगा पहले मंथ में, लेकिन फिर उसके बाद से वो आपको साढ़े तीन सौ रुपये महीना या Ultimate लिया तो पाँच सौ रुपये महीना प्लस जीएसटी पड़ेगा। तो यहाँ पर इसमें फ़र्क क्या है, मतलब console PC तो समझ में आता है कि भाई console का console के लिए, PC का PC के लिए, लेकिन Ultimate क्या है? तो Ultimate में आपको देखने को मिलेगा दोनों में, मतलब अगर आपने Ultimate Game Pass खरीद लिया तो आप PC के अंदर भी खेल सकते हैं और console के अंदर भी वो गेम्स खेल सकते हैं। तो अगर आपके पास console और PC दोनों है तो Ultimate आपके लिए गो टू ऑप्शन है कि भाई आग बंद करके उसको ले लो। बस हाँ, एक चीज़ बुरी लगती है ये माइक्रोसॉफ्ट की कि ये जीएसटी को इंक्लूड नहीं करते उसमें, वो अलग से हमें फिर देनी पड़ती है। मतलब पाँच सौ रुपये में आप अट्ठारह परसेंट जीएसटी जोड़ दो तो वो जो भी अमाउंट बनेगा वो आपको देना है। तो यहाँ पर पाँच सौ रुपये से थोड़ी महंगी पड़ जाती है जो मेंबरशिप है Ultimate वाली। तो पहले हम console की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़, इसके अंदर आपको हंड्रेड्स ऑफ गेम्स देखने को मिलने, मतलब अलग अलग स्टूडियोज़ के इसमें गेम ऐड होते रहते हैं, हटते भी रहते हैं, ऐड भी होते रहते हैं, और हर महीने कोई ना कोई नए गेम, चार से पाँच गेम इसके अंदर ऐड होते रहते हैं। जैसे अभी हाल ही में भी दो चार अच्छे गेम इसके अंदर ऐड हुए हैं, तो यहाँ पर ऐड होते रहते हैं। और यहाँ पर आपको एक और चीज़ देखने को मिलती है, जो xbox के गेम स्टूडियोज़ है ना, उसको डे वन के टाइम पर आपको खेलने के लिए मिलता है। फॉर एग्जाम्पल बटिस्टा स्टूडियो का कोई भी गेम नया लॉन्च होगा तो वो आपको डे वन से xbox game pass में देखने को मिलेगा। और ये जो एक्टिविजन ब्लिजार्ड की डील है जो कि माइक्रोसॉफ्ट कर रहा है इस टाइम, अगर वो पूरी हो जाती है और अगर सोनी उसके बीच में नहीं आता है, वैसे तो अभी आ रहा है, लेकिन वो डील हो जाती है तो आपको जो एक्टिविजन ब्लिजार्ड के गेम है वो भी डे वन में देखने को मिलेंगे। मीन्स कॉल ऑफ ड्यूटी का कोई भी नया टाइटल लॉन्च होगा वो आपको डे वन में xbox पास में देखने को मिलेगा। तो xbox game pass में ये अच्छी बात है कि जितने भी माइक्रोसॉफ्ट के खुद के स्टूडियोज़ हैं ना, वो सारे गेम्स डे वन पे आपको xbox game pass में देखने को मिलते हैं। तो सबसे बड़ा बेनिफिट एक ये है। और इसके अलावा भी आपको जो डील्स हैं उसके अंदर डिस्काउंट देखने को मिलते रहते हैं। अगर आपके पास gamepass है तो आपको जो गेम्स में वो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेंगे जिनके पास gamepass नहीं है। तो यहाँ पर ये कुछ फ़ायदे हैं जो अगर आप console वाला gamepass लेते हैं। और यहाँ पर जो PC का gamepass है उसमें भी ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, लेकिन सिर्फ एक बड़ा डिफरेंस है कि आपको इसके अंदर ई ए प्ले इंक्लूड देखने को मिलता है। अगर आपके पास PC का gamepass है तो ई ए प्ले इंक्लूड देखने को मिलेगा, मतलब ई ए के सारे गेम जो आपके फीफा के हैं या और भी जितने भी ई ए की लाइब्रेरी और ई ए प्ले की लाइब्रेरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, तो यहाँ पर आपको ई ए के गेम्स देखने को मिलेंगे। मतलब फीफा आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, जितने भी गेम्स हैं, अभी मुझे याद नहीं आ रहा, अ वे आउट है और भी बहुत सारे हैं, बैटल फील्ड है, ये, ये सारी चीज़ें आपको PC के गेम पास में देखने को मिलेगी। हाँ, ये चीज़ मुझे बुरी लगी कि यार ई ए प्ले जो console का गेम पास है उसमें इंक्लूड नहीं है, ये चीज़ मुझे बुरी लगती है। काश वो भी यार साढ़े तीन सौ रुपये के अंदर ई ए प्ले भी उसमें इंक्लूड करते हैं तो वो काफ़ी अच्छी डील हो जाएगी, लेकिन ऐसा xbox नहीं करता है, पता नहीं क्यों। लेकिन मैं यही कहूँगा यार xbox को यार console वाले में भी ई ए प्ले को इंक्लूड करना चाहिए, सिर्फ PC PC तक नहीं रखे उसको, तो लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर डील हो जाएगी। इसके बाद जो अगली चीज़ आती है वो है Ultimate. Ultimate में आपको PC और console दोनों का एक्सेस देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको वही पूरी लाइब्रेरी देखने को मिलती है, आपको बहुत सारे गेम्स देखने को मिलते हैं। जो xbox के स्टूडियो के गेम है वो डे वन पे लॉन्च होंगे। और यहाँ पर आप Ultimate ले लेते हैं तो आपको थोड़ा बहुत और भी डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, जो आपकी डील्स वगैरह आती रहती हैं गेम्स पे, तो आपको थोड़ा बहुत और भी डिस्काउंट मिल जाता है अगर आपके पास Ultimate वाला गेम पास है तो। और यहाँ पे टाइम टू टाइम थोड़ा बहुत आपको इन गेम कंटेंट फ्री में देखने को मिल जाता है अगर आपके पास Ultimate है। और यहाँ पर भी आपको ई ए प्ले की जो मेंबरशिप है वो देखने को मिलती है, मतलब ई ए के सारे गेम्स देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर इन्होंने xbox लाइव गोल्ड को भी इसी के अंदर इंक्लूड कर रखा है, तो अगर आपको मल्टीप्लेयर वगैरह ये सारी चीज़ों का शौक है तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ रह सकती है, क्योंकि इसमें xbox लाइव गोल्ड भी इंक्लूड है। तो यहाँ पर पूरा पैकेज अगर आपको लेना है वो आपका फोर नाइन्टी नाइन जो गेम पास Ultimate है उसमें देखने को मिलता है। तो ये तीन पैकेज है, लेकिन अब लेना कौन सा चाहिए मैं आपके लिए थोड़ा आसान कर देता हूँ। अगर आपके पास PC गेमिंग वाला है तो आप PC का गेम पास लीजिए, क्योंकि उसके अंदर आपको ई ए प्ले देखने को मिलता है और बाकी सारी भी चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो कोई बड़ा फ़र्क नहीं मिलता है। तो साढ़े तीन सौ और पाँच सौ रुपये में आपको ये जो डेढ़ सौ रुपये हैं वो आप थोड़े बहुत बचा लेंगे, क्योंकि आपको ई ए प्ले भी देखने को मिलता है और पूरी लाइब्रेरी भी देखने को मिलती है, तो आपकी लाइब्रेरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती है और आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। लेकिन console के साथ एक पंगा है भाई कि console का अगर आप लेंगे साढ़े तीन सौ वाला तो उसके अंदर आपको ई ए के गेम देखने को नहीं मिलेंगे, और ई ए के गेम काफ़ी ज़्यादा सही रहते हैं, जैसे बैटल फील्ड हो गया, अ वे आउट भी बहुत अच्छा गेम है, मैंने खेला है, और आपका फीफा तो भाई हर कोई खेलता है। तो यार ये गेम अगर आप मिस नहीं करना चाहते हैं तो आपको Ultimate लेना चाहिए। console के लिए Ultimate ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। console वाला जो साढ़े तीन सौ वाला है वो इतना बेहतर ऑप्शन नहीं है, क्योंकि उसमें आपको ई ए के गेम नहीं देखने को मिल रहा है, और ई ए के गेम यार हर कोई खेलता है, सीधी सी बात है। एक बड़ा स्टूडियो है तो उसके गेम इंसान को चाहिए। डेढ़ सौ रुपये अगर महीना का वो एक्स्ट्रा दे रहा है तो उसको वो चीज़ मिलेगी कि भाई मुझे बहुत सारे गेम्स ई ए के देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा अगर आपके पास console है तो आप Ultimate ले लीजिए, और अगर आपके पास PC है तो आप PC वाला लीजिए, ठीक है। console वाला अगर console का गेम पास लेंगे तो वहाँ पर आपको ई ए के गेम देखने को नहीं मिलेंगे। और एक और चीज़, अगर आपके पास PC और console दोनों हैं तो आप Ultimate की तरफ ही जाइए, वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहेगा। लेकिन यहाँ पर अभी हम प्राइस देख लेते हैं कि आपको कितनी पड़ती है। तो यहाँ पर हमारा जो गेम पास है वो फोर फाइव नाइन्टी नाइन का पड़ रहा है, और अगर हम इसके अंदर अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगा देते हैं तो यहाँ पर जो आपकी जी एस टी निकल कर आएगी वो आएगी नाइन्टी रुपीज़। तो यहाँ पर आपको फोर नाइन्टी नाइन प्लस अगर आप नाइन्टी कर देंगे तो ये आपको फाइव नाइन्टी का पड़ेगा पूरा गेम पास, ठीक है। मतलब five ninety rupees per month अगर आप Ultimate वाला लेते हैं। यहाँ पर आपको जो पूरे साल का पड़ेगा, अगर आप फाइव एटी नाइन रुपीज़ हर मंथ का देते रहेंगे तो वो आपको सेवन थाउजेंड सिक्सटी एट का पड़ेगा। तो ये तकरीबन सात हज़ार रुपये महीना आपकी जेब से जाएगा अगर आप Ultimate वाला लेते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाता है अगर आप पी एस प्लस की मेंबरशिप से अगर आप कंपेयर करें। और अभी जो सेल चल रही है अराउंड शायद तीन हज़ार रुपये में वो पूरा साल दे रहे हैं, जो उनका एक्स्ट्रा वाला है वो उसमें आपको तीन हज़ार रुपये में पूरा साल मिल रहा है और यहाँ पे सात हज़ार रुपये आप दे रहे हैं पूरे साल का। तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाता है, लेकिन यहाँ पर इसका एक हैक है। हैक क्या है मैं आपको बताता हूँ। आपको सिर्फ जाना है अमेज़ॉन पे, आपको कहीं नहीं जाना है। अमेज़ॉन पे आप जाएंगे, वहाँ पर आपको सिर्फ सर्च करना है, मैं नीचे लिंक दे दूँगा उन gamepass के। तो gamepass आप जो मैंने आपको बताया ना सात हज़ार रुपये साल का आपका Ultimate में जा रहा है। अगर आप यही चीज़ अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से वो जो उनका वाउचर होता है वो ख़रीदेंगे तो वहाँ पर आपको सिर्फ चार हज़ार रुपये में पूरे साल का Ultimate मिल जाएगा। मतलब चार हज़ार रुपये में पूरे साल का और आठ हज़ार में दो साल का मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ जाता है अगर आप डायरेक्टली xbox की वेबसाइट से ख़रीदते हैं। तो ये एक तरीका है जिससे आप सस्ते में ख़रीद सकते हैं। ये जो gamepass है वो आपको अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट दोनों पे मिल जाएगा। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हाँ, एक चीज़ बता दूं, ये स्टॉक में आते रहते हैं, जाते रहते हैं, आते रहते हैं, जाते रहते हैं। तो अगर अभी स्टॉक में नहीं होंगे तो कुछ दिन बाद देखना वो स्टॉक में आ जाएंगे। तो यहाँ पर अगर मैं कैलकुलेट करूँ फॉर एग्जाम्पल के तौर पर, यहाँ पर हम सात हज़ार रुपये एक साल के दे रहे थे और अब हम आठ हज़ार रुपये दो साल के देंगे, तो यहाँ पर हम इसको चौबीस से डिवाइड कर देते हैं तो ये आपको तीन सौ तैंतीस रुपये महीने का पड़ेगा। मतलब ये बहुत अच्छी चीज़ है कि कहाँ आपको पड़ रहा था पाँच सौ नब्बे का और कहाँ पड़ रहा है three hundred thirty three rupees महीने का। और जहाँ पर एक साल का आपका सात हज़ार रुपये का आ रहा था, वहीं अब जो आएगा आपका आठ हज़ार रुपये में दो साल और चार हज़ार रुपये में एक साल। और मैं आपसे ये बोलूँगा कि जितने ज़्यादा साल ले सकें तो आप ले लें, दो चार जितने भी आप ले सकते हैं वो आप ले लीजिए, क्योंकि पता नहीं ये कब तक सस्ते मिल रहे हैं। तो अगर आप एक एडवांस में इतना ज़्यादा ख़रीद लेंगे तो अच्छा रहेगा। और एक और चीज़ है कि xbox game pass से आप डायरेक्टली एक साल या दो साल का नहीं खरीद सकते, आपको हर महीने का ख़रीदना पड़ेगा। तो ये बुरी चीज़ है xbox में कि यार हम पूरे साल का नहीं खरीद सकते। अगर हमें पूरे साल का ख़रीदना है तो हमें ये ऐसे जो अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे गिफ्ट कार्ड मिलते रहते हैं, हमें उस चीज़ से ही ख़रीदना पड़ेगा। तो ये एक तरीका है जो काफ़ी ज़्यादा सस्ता रहता है कि भाई चार हज़ार रुपये में पूरे साल का। तो अगर आप इसको कंपेयर कर और साथ में ई ए के गेम्स भी देखने को मिलते हैं और भी सारे गेम्स, तो यहाँ पर इस प्राइस के साथ वो पी एस प्लस की मेंबरशिप के साथ ये टकरा सकता है। लेकिन अगर आप मंथ वाइज इसको ख़रीदेंगे तो वो बहुत महंगा पड़ेगा। तो आप ये चीज़ें कर सकते हैं। बस यही चीज़ें हैं, बाकी कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। Console का मैंने आपको बता दिया, PC का gamepass भी बता दिया और Ultimate भी बता दिया। ऑल ओवर अगर आप console हैं तो आपके लिए Ultimate ही वर्क करता है। अगर आप PC वाले हैं तो सिर्फ PC का लीजिए, लेकिन अगर आपको सस्ते में ही चाहिए तो भाई आप भी Ultimate ले सकते हैं। जो मैंने आपको तरीका बताया गिफ्ट कार्ड का, तो उस गिफ्ट कार्ड से सबसे सस्ता आपको Ultimate ही देखने को मिलता है। और ये दो साल का ही आप खरीद लें, क्योंकि अभी सस्ता मिल रहा है तो अभी आप खरीद ही लें, बाद में पता नहीं महंगा हो जाएगी नहीं हो जाए, या फिर ये गिफ्ट कार्ड मिलना बंद हो जाए, पता नहीं। लेकिन अभी मिल रहे हैं तो अभी आप दो या तीन साल का आराम से ले लीजिए या चार साल का आराम से ले लीजिए। तो दोस्तों ये थी xbox game pass की वीडियो। इन फ्यूचर अगर आपको दोनों का कंपैरिजन जानना है, प्ले स्टेशन प्लस मेंबरशिप और ये आपका xbox game pass में क्या फ़र्क है, तो वो भी मैं जल्दी वीडियो ला दूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई भी सवाल हो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी मजेदार वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए spread peace love and happiness.